नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है भालचंद्र। Brahmandsiddhi Astro में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे सिंह लगन का मई 2022 का संपूर्ण राशिफल। कैसे होंगे ग्रह योग, कैसे होंगे ग्रहों के राशांतर और वो आपके लगन पर किस प्रकार से प्रभाव करने वाले हैं, कौन से निर्णय आपको लेने हैं, कौन से निर्णय आपको टालने हैं, सभी के बारे में चर्चा इस वीडियो में हम करने वाले हैं। अपना ये जो चैनल है Brahmandsiddhi Astro, इस चैनल पर मेष लगन से लेकर मीन लगन तक के जो सभी लगन हैं उनके लिए मई 2022 का जो फल है वो क्या होगा, इसके संदर्भ में वीडियो अपलोड हो चुके हैं, आप उसका आनंद जरूर लीजिए। तो आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे सिंह लगन का मई 2022 का संपूर्ण राशिफल। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो कि सबसे पहले हम चर्चा करेंगे आपका स्वास्थ्य या फिर मानसिक स्वास्थ्य किस प्रकार का होगा। तो आपके लगन स्थान का जो स्वामी है रवि, जो कि आपके भाग्य भाव में भ्रमण कर रहा है और दिनांक 15 तारीख के बाद यह आपके दशम भाव में भ्रमण करेगा। तो आपका जो कॉन्फिडेंस लेवल है वो काफ़ी अच्छा देखा जाएगा, भाग्य का साथ भी आपको मिलता हुआ नजर आएगा। अब यहाँ पर एक बात ध्यान में लेना बहुत ज़्यादा आवश्यक है, भाग्य का साथ माने आपको प्रयत्न करने होंगे, आपको एफर्ट देने होंगे और वो जो आप एफर्ट दोगे उसको वो किस प्रकार से सफल हो सकते हैं इसके बारे में जो भाग्य है वो ज़्यादा आपको मददगार साबित होगा। लेकिन आपको एफर्ट लेने ही होंगे, आप, आपको प्रयत्न करने ही होंगे, ये बॉटम लाइन है। तो सिर्फ और सिर्फ भाग्य के सहारे नहीं चलना, आपको अपनी तरफ से भी एफर्ट देने ज़्यादा आवश्यक होंगे। जैसे कि 15 तारीख के बाद ये जो रवि है ये जैसे ही आपके दशम भाव में भ्रमण कर, करेगा तो जो भी आपका कार्य क्षेत्र है, मतलब अगर आप नौकरी करते हो या फिर व्यवसाय करते हो, वहाँ पर आपके काम की एप्रिसिएशन देखी जाएगी, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है। आपका जो भी कार्य क्षेत्र है उसमें प्रसिद्ध भी होंगे और एप्रिसिएशन आपको मिलने की वजह से आपका जो कॉन्फिडेंस है वो भी काफ़ी अच्छी तरीके से बूस्ट होता हुआ नजर आएगा। तो कुल मिला के देखा जाए तो जो भी आपका कार्य क्षेत्र है या फिर आपकी मानसिकता के स्तर पर अगर देखा जाए तो ये जो संपूर्ण माह है मई का, वो आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। उसी प्रकार शारीरिक स्वास्थ्य के बारे में अगर देखा जाए तो जो मंगल है वो 18 तारीख के बाद आपके अष्टम भाव में भ्रमण करेगा। यहीं पर नेपच्यून, गुरु और शुक्र ये ग्रह भी सम्मिलित है। तो यहाँ पर दो तीन बातें ध्यान में रखना। शारीरिक स्वास्थ्य के बारे में छोटे मोटे प्रॉब्लम आपको दिखाई दे सकते हैं। हालाँकि आपके लगन के हिसाब से देखा जाए तो आपकी जो पित्त प्रकृति है वह देखी जा सकती है या फिर आप अनुभव कर सकते हो। तो अष्टम भाव में मंगल के भ्रमण होने के कारण आपका जो पित्त प्रकृति के रिलेटेड जो भी व्याधियाँ हैं वो व्याधियाँ उसका अनुभव आप कर सकते हो। तो थोड़ा सा उसके संदर्भ में वॉचफुल रहना, थोड़ा सा अलर्ट रहना ज़्यादा आवश्यक होगा।
उसी प्रकार आपके आपके जो धन भाव है या फिर आपकी जो फाइनेंशियल स्टेटस है उसके बारे में अगर चर्चा की जाए तो आपका जो धनेश या फिर लाभेश आपके दशम भाव में वक्री अवस्था में चल रहा है। तो यहाँ पर दो तीन बातें ध्यान में रखना आवश्यक होगा। जो भी आपके कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड अगर आप कोई इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो तो जो इन्वेस्टमेंट है वो आपको काफ़ी सोच समझ कर करनी होगी। मतलब अगर आप वैसे ही, क्योंकि आपका जो लगन है वो काफ़ी ट्रस्टवर्दी है, ज़्यादा सोचता नहीं, तो अगर आप उस प्रकार से अगर आप इन्वेस्टमेंट करते हो तो वो चूकने की संभावना काफ़ी ज़्यादा बनती है, उससे आपको हैवी लॉसेस वगैरह आ सकते हैं। उसी प्रकार आपका जो पंचमेश है गुरु और आपका जो अष्टमेश है गुरु, उनके लिहाज से देखा जाए तो जो अष्टमेश गुरु है वो स्वयं के राशि में ही भ्रमण कर रहा है। तो एक लिहाज से देखा जाए तो आपको इजी मनी जिसे हम कहते हैं, वैसे आपकी जो राशि है वह इजी मनी में भी काफ़ी बिलीव करती है, तो आपको इजी मनी मिलने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा बनते हैं। ऐसे पैसे, ऐसा धन या फिर ऐसे लाभ जिसके बारे में आपने सोचा नहीं था, अनुमान नहीं लगाया था, इस प्रकार के लाभ आपको मिलने की संभावना काफ़ी अच्छी बनती है, जो कि काफ़ी अच्छी बात भी होगी अगर आप शेयर मार्केट से डील करते हो तो भी ये जो समय है वो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा शुभ फलदायी साबित होगा। कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिलने की संभावना काफ़ी अच्छी बनती है। उसी प्रकार अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो आप में और आपके रिलेशनशिप में जो व्यक्ति है, आप दोनों में जो हारमोनी है वो बहुत ही अच्छी देखी जाएगी। तो कुल मिला के आर्थिक स्तर पर अगर देखा जाए तो इन्वेस्टमेंट के बारे में थोड़ा सा आपको ध्यान देना होगा, बाकी जो आर्थिक स्तर है वो आपका नॉर्मल ही रहेगा। उसी प्रकार जैसे हमने रिलेशनशिप के मामले में बात की तो रिलेशनशिप के मामले में किसी भी प्रकार के बड़े प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशंस आपको नहीं आएंगे। हालांकि आपके रिलेशनशिप में जो व्यक्ति है उनके स्वास्थ्य के बारे में थोड़ा सा ध्यान रखना ज़्यादा आवश्यक होगा। कुल मिलाकर देखा जाए तो रिलेशनशिप के मामले में किसी बड़ी प्रकार के प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशंस आपको नहीं आएंगे। अगर आप विवाहित हो तो आपके लिए थोड़ी महत्वपूर्ण बात है, क्योंकि आपके सप्तम भाव में शनि का भ्रमण हो रहा है और वहीं पर मंगल भी विराजमान है। तो पिछले करीबन आठ दस दिनों में आपने देखा होगा कि आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनमें और आप में का, खासी जो खींचातानी है वो चल रही है। आप दोनों की जो रिलेशनशिप है वो नॉर्मल नहीं चल रही है, जिसकी वजह से जो स्ट्रेस है वो आप पर थोड़ा सा बना रहेगा। लेकिन करीबन 18 तारीख के बाद ये मंगल आपके अष्टम भाव में भ्रमण करेगा। तो 20 तारीख के आगे आगे का जो समय है उसमें आप में और आपके वैवाहिक जोड़ीदार हैं उनमें काफ़ी अच्छी हारमोनी देखी जाएगी, अंडरस्टैंडिंग भी काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। तो करीबन 20 तारीख के बाद का जो समय है वह आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। उसी प्रकार आपका जो भी कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड, उससे बारे में अगर कहा जाए तो जो भी आप काम करते हो, अगर नौकरी करते हो या फिर व्यवसाय करते हो, वहाँ पर के जो लोग होंगे वो आपके साथ अच्छी तरह से पेश नहीं आएंगे।
मतलब आपके जो वरिष्ठ है उनके साथ भी छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है। हालांकि ये जो सभी बातें हैं 25-26 तारीख के बाद नॉर्मल भी हो जाएगी, लेकिन तब तक आपको थोड़ा सा एडजस्ट करना ज़्यादा आवश्यक होगा। मुझे तो पता है कि आपकी जो राशि है वह एडजस्ट ज़्यादा नहीं करती, आपके प्लस पास सेकंड प्लान कमी नहीं होता, लेकिन उससे बावजूद इसके बावजूद भी आपको थोड़ा सा भविष्य में उतरकर जो ग्रह योग बना रहे हैं उसके संदर्भ में थोड़ा सा ध्यान देना भी आवश्यक होगा। तो करियर के मामले में थोड़े से आपको इस प्रकार के प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशंस हो सकते हैं, जैसे कि यहाँ पर बुध भी वक्री है, 10 तारीख के बाद बुध भी वक्री होने जा रहा है, तो जो भी आपका कार्य क्षेत्र है वहाँ पर के जो लोग होंगे उनसे भी आपको कुछ अलग ही प्रकार के अनुभव मिल सकते हैं, तो उसी के ऊपर थोड़ा सा ध्यान देना आवश्यक होगा। उसी प्रकार अगर आपका सिंह लगन है और सिंह लगन और आपकी अगर कुंभ राशि है तो आपका जो चंद्रमा है वो चंद्रमा यहाँ पर सप्तम भाव में विराजमान होगा, तो आपके लिए ये जो समय है, ये जो महीना है वो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेसफुल साबित हो सकता है। जैसे कि आपके सप्तम भाव में चंद्रमा के ऊपर से शनि और मंगल एडवांस होंगे, गुजर जाएंगे, तो फिर ये अगर आपका विवाह हुआ है तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ किसी विषय विषयों पर ऐसी कोई आनाकानी हो सकती है जो कि बहुत ज़्यादा एक्सट्रीम लेवल तक जा सकती है, तो बस उसी के ऊपर थोड़ा सा ध्यान देना आवश्यक होगा। लेकिन जैसे ही मंगल ये अठारह तारीख के बाद, करीबन बीस तारीख के बाद आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार उन है उनमें और आप में जो भी बातें, जो भी प्रॉब्लम, जो भी कॉम्प्लिकेशंस हुए थे वो धीरे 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 नॉर्मल होते हुए भी नजर आएंगे। इसके बाद हम चर्चा करेंगे ग्रह योगों के बारे में। ग्रह योगों का जो परिणाम होता है वो थोड़ा सा सीमित होता है, तीन चार दिनों के लिए होता है, लेकिन उसके जो फल है, उसके जो परिणाम है वो मिलते ज़रूर है। जैसे कि दिनांक पाँच तारीख को रवि और हर्षल की युति होने जा रही है। रवि जो कि आपके भाग्य भाव में है उसके साथ हर्षल की युति होने जा रही है और इस, यह जो ग्रह योग है इसका जो प्रभाव है वो देखा जाएगा करीबन चार पाँच छः इन तीन दिनों में। तो थोड़ा सा आपके जो भी महत्वपूर्ण प्लान रहेंगे, हालांकि आपका जो लगन है वह काफ़ी मोटे तौर पर सोचता है, काफ़ी बड़ा सोचता है, तो अगर ऐसी कोई बात है, अगर उसके संदर्भ में कोई कोई यह जो योजना है जो भी आपके मन में रहेंगे उसके संदर्भ में अगर इम्प्लीमेंटेशन करना है तो इन दिनों में नहीं करना, क्योंकि थोड़ा सा आप आपके जो अनुमान है वो चूकने की संभावना ज़्यादा बन रही है। अगर इन दिनों में कहीं आप बाहर भी निकल रहे हो किसी ट्रैवल के ट्रैवल के सामने रखते हुए, तो ट्रैवलिंग के बारे में भी आपको सेहत के बारे में छोटे मोटे प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशंस हो सकते हैं। उसी प्रकार इसके बाद का जो पर्टिकुलर पर्टिकुलर एस्पेक्ट है, जैसे कि रवि और राहु की युति दिनांक तेरह तारीख को होने जा रही है, इसका जो प्रभाव है वो बारह, तेरह और चौदह तारीख को देखा जाएगा। इसमें सबसे महत्वपूर्ण बात, आपकी जो कुंडली है या फिर आप भ्रमित होने की संभावना काफ़ी ज़्यादा बनती है। मतलब ऐसे परिणाम आपके सामने आ सकते हैं, ऐसे परिस्थिति आपके सामने आ सकते हैं, उसमें आप खासे इन्वॉल्व हो जाओगे और इन्वॉल्व होने के बाद तब तक तो आपको सब कुछ सही सही दिखेगा, लेकिन दिन जैसे ही बीतते जाएंगे वैसे आपको लग सकता है कि जो भी आपने निर्णय ले लिया है वो कितना गलत था। तो आप भ्रमित हो सकते हो, मिसअंडरस्टैंडिंग आप में देखी जा सकती है। तो थोड़ा सा ये जो पर्टिकुलर एस्पेक्ट है ग्रह योग है रवि और राहु की युति जो कि तेरह तारीख को होने जा रही है, थोड़ा सा खुद पर संयम रखना आवश्यक होगा। उसी प्रकार दिनांक पंद्रह तारीख को रवि और शनि का केंद्र योग होने जा रहा है। रवि जो कि आपके भाग्य भाव में भ्रमण कर रहा है, दिनांक पंद्रह तारीख के बाद वो आपके दशम भाव में भ्रमण करेगा। उसके साथ आपके सप्तम भाव का जो शनि है वो केंद्र योग करने जा रहा है। इसका जो प्रभाव है वो दो तरह से देखा जाएगा देखा जाएगा। एक तो जो भी आपका कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड वहाँ पर के जो आपके जो सीनियर होंगे, जो वरिष्ठ जो होंगे, उनसे आपके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर टकराव हो सकती है, वो टकराव थोड़ी बढ़ बढ़ भी सकती है। और इसी प्रकार के कुछ अनुभव आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उसके उनके साथ भी में भी मिलने की संभावना काफ़ी ज़्यादा बनती है। तो उस विषय पर थोड़ा सा खुद पर संयम रखना आवश्यक होगा। उसी प्रकार मंगल और नेपच्यून की युति होने जा रही है। मंगल जो कि आपके अष्टम भाव में है और नेपच्यून भी अष्टम भाव में है, इन दोनों की युति होने जा रही दिनांक 18 तारीख को। और इस युति का जो कार्यकाल होगा वो करीब 17, 18, 19 तारीख को खासा देखा जाएगा। तो यहाँ पर अपने खुद के स्वास्थ्य के बारे में ध्यान रखना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक होगा। स्वास्थ्य के बारे में ऐसे कोई परिणाम, ऐसी कोई दिक्कतें आपके सामने सकती हैं जो कि आपको विचलित कर सकती है। तो थोड़ा सा संयम रखिए, पेशेंस रखिए। बातें जो है जो आपको स्ट्रेस वाली लग रही है वो धीरे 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 नॉर्मल होते हुए भी नजर आएंगे। उसी प्रकार मंगल और गुरु की युति भी होने जा रही है आपके अष्टम भाव में। अब यहाँ पर आपके लगन के लिए देखा जाए तो मंगल जो है चतुर्थेश भी है और भाग्येश भी है। महत्वपूर्ण ऐसा ग्रह योग होने के कारण इसके जो परिणाम है वो आपको काफ़ी अच्छे मिलेंगे। और जो गुरु है वो भी आपका पंचमेश है और आपका षष्ठेश, आपका अष्टमेश है। इसके कारण यह जो ग्रह योग है, इस ग्रह योग के दरमियान मतलब उनतीस तारीख को यह ग्रह ग्रह योग है मंगल और गुरु की युति, और इसका जो प्रभाव है वो देखा जाएगा करीबन 28, 29, 30 तारीख को। और इसके जो परिणाम है वो काफ़ी अच्छे और शुभ फलदायी साबित हो सकते हैं, मिल सकते हैं। सबसे पहली बात, आपको इजी मनी मिलने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा बनते हैं। तो इस वजह से ये जो मंगल और गुरु की युति है आपके अष्टम भाव में, मंगल और गुरु की जो युति होने जा रही है आपके अष्टम भाव में, वह शुभ फलदायी साबित होगी। थोड़ा सा खुद खुद के सेहत के बारे में थोड़ा ध्यान देना आवश्यक होगा।
उसी प्रकार इस महीने की जो पूर्णिमा है वह सोलह तारीख को है और जो अमावस्या है वह तीस तारीख को है। अमावस्या और पूर्णिमा के दिन थोड़े से थोड़े डेंजरस हो सकते हैं, क्योंकि इन दिनों में हमारी जो भावनाएँ होती है वो काफ़ी ज़्यादा तीव्रतम देखी जाती है। इस वजह से हम कोई गलत निर्णय ले लेते हैं, तो उसी के ऊपर थोड़ा सा ध्यान देना आवश्यक होगा। इन दिनों में किसी भी प्रकार के कमिटमेंट, प्रोमिसेस, विटनेस रहना या फिर विवादों में जाना बिल्कुल भी नहीं करना। उसी प्रकार हमने और एक नया चैनल लॉन्च किया है जिसका नाम है कुंडली अभ्यास। इस चैनल इस चैनल पर करीबन हर एक प्रकार की जो कुंडली है वह दी जाएगी, जो हमने खुद स्टडी की है। हमारे पास इसके जो जातक है वह आए हैं और उनके कुंडली के आधार पर ही कुछ प्रेडिक्शंस या फिर प्रेडिक्शन किस तरह से तैयार किए जाते हैं, इसके पीछे की तर्क बुद्धि क्या होती है, इसके संदर्भ में डिटेल में चर्चा की गई है। चैनल के चैनल का जो लिंक है वो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया जाएगा, ज़रूर चैनल पर जाना और अपने जो अनुभव है वो भी आप वहाँ पर कमेंट कर सकते हो। आज के जो वीडियो है वो आपके कैसे लगा, आपने किस प्रकार से अनुभव किया, नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करना। और अपना जो चैनल है Brahmandsiddhi Astro, इसे भी लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करना। धन्यवाद।